IPL 2024 का कारवा पहुँच चुका है कोलकाता की इडन गार्डन में एक टीम अपना घर छोड़ कर दूसरे के घर पर जाएगी यानि की लखनों की टीम अब इकाना इस्ट्रीडियम छोड़ कर इडन गार्डन पहुचेगी यहां उनके पुराने मेंटॉर यानि गौतम कंभीर से उनकी मुलाकात होगी और टीम कैसी है पिच कैसी है और कौन ये मुकाबला जीतेगा पलडा किसका बारी है यह सब इस वीडियो में जानेंगे पिच रिपोर्ट की बात करें तो इडन गार्डन का विकेट जो है वो बहुत अच्छा है बलेबाजी के लिए दूसरी बात मैच जो है वो आज दिन में होना है यानि कि साड़े तीन बजे मुकाबला शुरू होगा तो ना तो डिव की जंजट है और ना ही बॉल गीली होने की यानि कि बॉल जो है वो सूखी रहेगी तो इस्पिनर्स को मदद मिलेगी और दोपहर का मैच है तो इस्पिनर्स को ज्यादा मदद मिलती हुई नसर आएगी साथी साथ जब 6 सबाचे का समय होगा तो अंडर लाइट बॉल आपको थोड़ा सा स्विंग होती हुई दिख सकती है यानि कि टॉस जीत कर मुझे लगता है कि यहाँ पर बल्लेबाजी करना अच्छा एक फैसला होगा क्योंकि हो सकता है कि समय रहते है विकेट सलो होता जाए एक ही मैच हुआ है और इसके बाद बहुत सारे मैच जो है वो इडन गार्डन में कोलकाता को खेलने है वहीं लखनों सिर्फ एक दिन के गैप पे दुबारा वहाँ पर पहुंची है बात की जाए प्लेइंग 11 की तो लखनों की टीम में मुझे लगता है कि बदलाव हो सकता है कि मोहिसिन खान वापस आए और शायद मैंग की आदब को खिलाया जाए पर जैसा कि किया लाओ ने का कि मैं क्या दो अभी पुरी तरह से फिट नहीं है तो शायद वो नजर नहीं आएंगे तो अगर मोहिसिन खान नहीं रहते तो फिर उन्हें अर्शद खान के साथ ही जाना पड़ेगा विचल स्टार्क, अरोरा, उनके साथ रांधिर रसल और हो सकता है कि आपको इस पिन में भी वही डेजर आएगा यानि कि बदला होने के उतने चांस नहीं है नितीश राना अगर फिट होते हैं तो फिर हो सकता है कि वेंकेटे शायर बाहर जाए ऐसा संभव है या फिर फिलिप सॉल्ड को भी बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है पर अभी राना जी की वापसी पर फुरा सा डाउट है बात करें टॉस प्रेडिक्शन की तो मुझे लगता है यह टॉस है वो श्रीर सहीर जीते हैंगो और पहले बाले वाजी करने का फैसला करेंगो